नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे 2022 Hyundai Santro sports variant के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का एक डिटेल वॉक अराउंड रिव्यू करके दिखाऊंगा, क्या क्या फीचर्स आपको इस गाड़ी के एक्सटीरियर और इंटीरियर में मिलते हैं। और दोस्तों वीडियो के एंड में आपको कंक्लूड करके ये भी बताऊंगा कि जिस बजट के अंदर ये गाड़ी आती है उस बजट के अंदर आपको सेलेरियो लेनी चाहिए या आपको वैगनआर लेनी चाहिए या फिर आपको सेंट्रो चूज़ करनी चाहिए। जिन लोगों ने ये गाड़ी नहीं देखी, इग्नोर कर दी है, वो काफ़ी गलती कर रहे हैं। मुझे लगता है आपको ये गाड़ी बारीकी से देखनी चाहिए। 1.1 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine मिलता है, 68 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है, 99 Nm का टॉर्क। एक्स शोरूम कीमत है इस गाड़ी की 5.69 लाख रुपीज़ और ऑन रोड कीमत है गाजियाबाद यूपी के अंदर 6.49 लाख रुपीज़। सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। हेलोजन आपको गाड़ी के अंदर हेडलाइट्स मिलती है, हेलोजन आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं और नीचे की साइड आपको हेलोजन में मिलते हैं गाड़ी के अंदर फॉग लैंप्स। फ्रंट की जो ग्रिल्स आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े साइज़ की यहाँ पे आपको मिलती है और जो Hyundai का लोगो है वो आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे देखने को मिलता है। सिल्वर फिनिशिंग का यहाँ पे चारों ही साइड ग्रिल्स के यूज़ किया गया है। बात करें अगर इसके टायर साइज़ के बारे में, 14 इंच के यहाँ पे आपको स्टील व्हील्स मिलते हैं, 165/70 यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलती है। फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक और रियर टायर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। बॉडी कलर आपको ORVMs मिलते हैं विद इंडिकेटर और बॉडी कलर ही आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं डोर हैंडल्स। ऊपर की साइड रूफ में फ्रंट में आपको पावर एंटीना मिलता है। दोस्तों बात करें अगर हम इस गाड़ी के डायमेंशंस के बारे में, तो जो इस गाड़ी की लेंथ है वो है 3610 mm, जो विड्थ है 1645 mm और जो गाड़ी की हाइट है 1560 mm की। व्हील बेस है इस गाड़ी का 2400 mm का। दोस्तों अब बात करते हैं बैक प्रोफाइल के फीचर्स के बारे में। तो बैक प्रोफाइल से आप देख सकते हैं बिल्कुल सेंटर में आपको दिया गया है हाई माउंट स्टॉप लैंप, काफ़ी बड़े साइज़ का यहाँ पे आपको ग्लास एरिया मिलता है और कुछ इस तरीके की जो लुक्स हैं वो आपको देखने को मिलती हैं Santro sports वेरिएंट की।
हेलोजन आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं टेल लाइट्स और नीचे की साइड आपको बैक बम्पर के अंदर मिलते हैं दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और दोनों ही साइड आपको रिफ्लेक्टर का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। 165 mm की आपको गाड़ी के अंदर मिलती है ग्राउंड क्लियरेंस, जो कि काफ़ी अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है। 35 लीटर्स की आपको गाड़ी के अंदर मिलती है पेट्रोल फ्यूल टैंक कैपेसिटी और कंपनी क्लेम करती है इस गाड़ी का 20.3 kmpl का माइलेज हाईवे के ऊपर। तो ये सब फीचर्स थे Santro के स्पोर्ट्स वेरिएंट के एक्सटीरियर के। अब चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर की तरफ और इंटीरियर में चल के मैं आपको दिखाता हूँ काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे दिए गए हैं। दो आपको इस गाड़ी के अंदर की मिलती है, एक आपको सिंपल की मिलती है, दूसरी आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन एक चाबी के अंदर दिया गया है। दो बटन्स मिलते हैं, लॉक अनलॉक। तो अभी गाड़ी को करते हैं अनलॉक और बात करते हैं इंटीरियर के फीचर्स के बारे में। ड्यूअल टोन फिनिशिंग में आपको गाड़ी के अंदर मिलता है इंटीरियर। जो ड्राइवर साइड डोर है यहाँ पे आप देख सकते हैं, पावर विंडो का जो स्विच है वो आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। नीचे की साइड आपको स्पीकर दिया गया है, बॉटल होल्डर का स्पेस और डोर पॉकेट का स्पेस।
कुछ इस तरीके की फिनिशिंग आपको गाड़ी के इंटीरियर की देखने को मिलती है, जो कि ब्लैक प्लस बीज कलर की है। फ्रंट की जो दोनों सीट्स हैं यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट जो है वो देखने को नहीं मिलते हैं। ड्राइवर साइड सीट में आपको हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन जो है वो भी यहाँ पे Santro के अंदर नहीं दिया गया है। इलेक्ट्रिक आपको गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग मिलता है और दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड पर आपको ऑडियो के कंट्रोल्स मिलते हैं, नीचे की साइड कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट और राइट हैंड साइड पर आपको MID के जो कंट्रोल्स हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। एनालॉग आपको MID मिलती है, लेफ्ट हैंड साइड पर RPM metre, centre में आपको मिलता है स्पीडोमीटर और राइट हैंड साइड में आपको एक डिजिटल डिस्प्ले दी गई है जिसके अंदर आपको ट्रिप ए ट्रिप बी ये सब चीज़ें दी गई हैं। कुछ इस तरीके का आपको AC vent मिलते हैं, हेडलाइट लेवलर यहाँ पे दिया गया है, ORVMs को आप इलेक्ट्रिकली यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो AC vents का जो डिज़ाइन है काफ़ी खूबसूरत लगता है देखने में। इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर हम बात करें तो इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 6.95 इंच की टच स्क्रीन, जिसके अंदर आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स मिलते हैं, 4 स्पीकर्स मिलते हैं दोस्तों। साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है smartphone navigation with Hyundai iBlue audio remote application. तो ये सब चीज़ें हैं इसके अंदर। और अच्छी बात ये है कि आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं फिजिकल नॉब्स जो काफ़ी अच्छे से काम करती हैं और टच का रिस्पॉन्स भी गाड़ी का काफ़ी डिसेंट है। टच स्क्रीन के दोनों ही साइड आपको दिए गए हैं AC vent और यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्डन फिनिशिंग का भी यूज़ किया गया है जो इसकी लुक से उनको इन्हांस करता है। और नीचे आपको यहाँ पे मिलता है मैनुअल AC के कंट्रोल्स, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो ये जो फिजिकल बटन्स हैं, ये जो इंटीरियर का पार्ट है, काफ़ी प्रीमियम लगता है जिस हिसाब से ये गाड़ी है। 6.5 लाख रुपए इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत है, तो उस हिसाब से काफ़ी सारी चीज़ें इस गाड़ी के अंदर डाली गई हैं। और सबसे मेन बात यह है कि 4 सिलेंडर आपको इंजन मिलता है। इस सेगमेंट में आपको इससे अच्छा इंजन जो है वो देखने को नहीं मिलता है। नीचे एक USB port दिया गया है, एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर दिया गया है। तो काफ़ी सारी प्रैक्टिकल चीज़ें इस वेरिएंट के अंदर डाली गई हैं। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आपको ये गाड़ी देखने को मिलती है। और जो पावर विंडो के स्विच हैं वो यहीं पर आपको मिलते हैं। जो लेफ्ट साइड की विंडोज़ है उनके लेफ्ट की साइड दिए गए हैं और जो राइट साइड की विंडोज़ हैं उनके बटन्स आपको राइट की साइड दिए गए हैं। और आप देख सकते हैं किस हिसाब से आप इनको ऊपर और नीचे की साइड कर सकते हैं। यहीं पर आपको हैंड ब्रेक मिलता है, कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह का ऑप्शन जो है वो आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट के अंदर नहीं दिया गया है। अच्छी बात यह है कि आपको गाड़ी के अंदर day night rear view mirror का भी ऑप्शन मिलता है। और जो को ड्राइवर साइड सीट है यहाँ पे आपको देख सकते हैं ऊपर की साइड कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, फिक्स आपको ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं। और ड्राइवर साइड आपको दिया गया है सिर्फ टिकट होल्डर का स्पेस। ऊपर की साइड रूफ में आपको एक हेलोजन लाइट दी गई है। तो ये सब चीज़ें हैं गाड़ी के अंदर जो काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल इस गाड़ी को बनाती हैं। जब आप इस गाड़ी को जाके देखेंगे, पर्सनली फील करेंगे तो फिट एंड फिनिश आपको काफ़ी अच्छी लगने वाली है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का ग्लोब बॉक्स। तो ये डिसेंट साइज़ का ग्लोब बॉक्स जो है वो आपको यहाँ पे दिया गया है और इस ग्लोब बॉक्स के ऊपर भी आपको यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा स्टोरेज दी गई है जिसके अंदर आप और चीज़ें भी रख सकते हैं।
अभी चलते हैं गाड़ी के सेकंड रो की तरफ। ये इस गाड़ी का रियर का डोर है, यहाँ पे आपको पावर विंडो का स्विच मिलता है, नीचे की साइड बोतल होल्डर का स्पेस और स्पीकर वगैरह सब कुछ अच्छे से यहाँ पे लगाया गया है। जो इस गाड़ी की रियर की सीट है, यहाँ पे आपको फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं, कोई भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलते हैं, ना ही आप सीट्स को फोल्ड कर सकते हैं। सिंपल आपको सीट्स जो है वो यहाँ पे बेंच फोल्डिंग के साथ दी गई है। तो ड्राइवर साइड जो सीट है वो मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। मेरी हाइट 5 फुट 11 इंच है और जब मेरी हाइट के सेम बंदे आगे पीछे बैठते हैं तो आप देख सकते हैं 2 इंच के आसपास यहाँ पे नी रूम है। रियर में भी आपको गाड़ी के अंदर दिए गए हैं एसी वेंट। कोई भी चार्जिंग सॉकेट वगैरह तो वो आपको नहीं मिलता है। सेंटर में एक छोटा सा हम्प दिया गया है और 2 अडल्ट और एक छोटा बच्चा ईजिली कंफर्टेबल होकर यहाँ पे सेंट्रो के अंदर बैठ सकते हैं। कोई भी दिक्कत परेशानी जो है वो यहाँ पे नहीं होगी। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है। रियर में भी आपको दिए गए हैं गाड़ी के अंदर फिक्स ग्रैब हैंडल्स और रूफ में आपको दी गई है एक हेलोजन लाइट। तो अब मेन बात यह है कि जब इस बजट के अंदर आपको एक बड़ा इंजन मिलता है, 4 सिलेंडर इंजन मिलता है, तो आपको इसकी तरफ जाना चाहिए। एक टाइम ऐसा भी था जब सेंट्रो की तूती बजती थी, मतलब हर किसी को पसंद थी लेनी, लेकिन आज ये कहीं ना कहीं इसकी सेल जो है वो कम हो चुकी है। तो फिलहाल दोस्तों चलते हैं बूट की तरफ और बूट एक्सेस करने के लिए यहाँ पे आपको बटन दिया गया है और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना बड़ा बूट स्पेस यहाँ पे आपको सेंट्रो के अंदर ऑफर किया जाता है। 235 लीटर्स का ये बूट स्पेस है और बूट में आपको पार्सल ट्रे का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। वैसे तो गाड़ी थोड़ी छोटी है लेकिन चीज़ें काफ़ी प्रैक्टिकल हैं। तो आप देख सकते हैं लगभग 8-9 इंच चौड़ी ये पार्सल ट्रे है और यहीं पे नीचे की साइड आपको बूट में दिया गया है स्पेयर व्हील और स्पेयर व्हील में जो आपको प्रोफाइल मिलती है 155/80 R13। यहीं पर आपको टूल किट वगैरह रखने के लिए भी स्पेस जो है वो दिया गया है। तो सामान रखने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस यहाँ पे आपको मिल जाता है जिस हिसाब से गाड़ी का साइज़ है। फिलहाल कंक्लूड करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों मेरा मानना ये है कि अगर आप पेट्रोल में एक छोटी गाड़ी अपनी फैमिली के लिए लेना चाह रहे हैं, अगर आपकी सिटी में ज़्यादा ट्रैफिक रहता है और आप कंफ्यूज है वैगनआर और सेंट्रो के अंदर, तो अगर मैं आपकी जगह होता तो सेंट्रो की तरफ जाता। उसका रीज़न ये है कि काफ़ी अच्छा इंजन यहाँ पे मिलता है, 4 सिलेंडर इंजन मिलता है और रिलायबिलिटी के हिसाब से भी वैगनआर के मुकाबले जो है ये गाड़ी ज़्यादा टिकाऊ है। वैगनआर में भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वैगनआर जो है वो जल्दी उसके अंदर रैकलिंग साउंड वगैरह ये सब इशू आपको देखने को मिलेंगे। तो मुझे लगता है आपको आज की ये जो जानकारी मैंने दी है ये आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you very much.